अगला प्रश्ण है दोस्तो बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में से उत्तर की और प्रवाहित होने वाली नदिया कौन कौन सी हैं तो दोस्तो बागबती, कमला, गंडक ये सब जो है उत्तर की और प्रवाहित होने नदिया हैं तो इसका उत्तर सही हो पतना जिले में गंगा नदी जो है वो सबसे लंबी है अगला प्रश्ण है दोस्तों निम्लिकित में से किस अस्थान पर कोसी नदी गंगा नदी में मिलती है तो दोस्तों कुरसेला में कुरसेला में जो है कोसी नदी गंगा नदी में मिल जाती है अगला है निमलिकित में से कौन सी नदी फटुहा के पास गंगा में मिलती है तो दोस्तो फटुहा के पास गंगा में कौन सी नदी मिलती है पुनपुन नदी मिलती है तेल नदी निमलिकित नदियों में से किसकी साहिप नदी है तो दोस्तो इसमें से उत्तर से हो जाएगा उ उत्तर बिहार दोस्तो वो बाढ़ के लिए जो है परसिध है अगला प्रस देखेंगे प्रश्णमबर दोस्तो दस्वा है नदियां जो बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच की सीमा रेखा बनाती है तो दोस्तो कौन सी नदी है जो बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच की सी नमर 12 है दोस्तो, सोन नरमदा तथा महा नदी निकलती हैं, सोन नरमदा तथा महा नदी ये सब कहां से निकलती हैं दोस्तो, अमर कंटक से निकलती हैं, अगला प्रश्न है, निमलिखित नदियों में से कौन बिहार में गंगा से मिलती हैं, तो दोस्तो, चार अपसंदिया हु पुलत जल परपात दोस्तों बिहार के नवादा जिले में इस्तित है बिहार का सोक किस नदी को कहा जाता है बिहार का सोक कोशी नदी को कहा जाता है अगला प्रश्ण दोस्तों बिहार में गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है तो दोस्तों बिहार में गंगा की सबस उसे पश्चिम की और नदियों का सही क्रम कौन सा है तो दोस्तों बिहार में पुर्व से पश्चिम की और की नदियों का सही क्रम पहला वाला है कोसी के बाद कमला के बाद बागबती नदी इसके बाद बुढ़ी गंटक नदी अगला प्रश्ण है दोस्तो किस नदी को बिहार का सोक कहा जाता है तो दोस्तो को सी नदी को बिहार का सोक कहा जाता है अगला प्रश्ण है बिहार की प्रमुख नदी कौन सी है तो दोस्तो बिहार की प्रमुख नदी गंगा नदी है अगला प्रश्ण है प्रश्ण अमबर य सिप्रा नदी जो है वो बिहार में नहीं है, कुन-कुन नदी बिहार में बहती है, बराकर और स्वाड रेखा ये सब बिहार में बहती है, अगला प्रश्च दोस्तो, निमने लिखित में कौन गंगा की सहायक नदी नहीं है, तो दोस्तो गंगा की सहायक नदी इन चारों में स श्री गडेश कब हुआ था तो दोस्तो ओनाई सो चोवन में हुआ था अगला प्रश्ण है किस नदी को बिहार का सोक कहते हैं तो दोस्तो बिहार का सोक जो है को सी नदी को कहा जाता है अगला प्रश्ण दोस्तो प्रश्ण अमबर 28 है बिहार में बहने वाली नदीयों में किस संगम से बनती है तो दोस्तों फल्गु नदी जो है वो मोहाना और लीला जन नदी के संगम से बनती है अगला प्रश्ण दोस्तों प्रश्ण नमगतीस है सोन और गंगा नदी का संगम बिहार के किस जिले में इस्थित है तो सोन और गंगा नदी का संगम बिहार के पटना जि दिवस का मना जाता है दोस्तों माई के दूसरे सब्ताह में मना जाता है बिस्व जैव विविद्धा दिवस का मना जाता है दोस्तों 22 माई को मना जाता है बिस्व पर्यावलर दिवस 5 जुन को मना जाता है वन महसो जुलाई और सितंबर महिने मना जाता है बिहार प्रिथिवी दिवस कम मना जाता है दोस्तों 9 अगस्त को मना जाता है बीसो ओजोन दिवस कम मना जाता है 16 सितंबर को वन्य पसु कल्यार दिवस कम मना जाता है 2 से 9 अक्टूबर के तक मना जाता है बिस्व पसू कल्यार दिवस का मना जाता है दोस्तो चार अक्टूबर को मना जाता है डालफिन दिवस पांच अक्टूबर को मना जाता है अगला प्रश्ण दोस्तो भारस सरकार ने 2 जनवरी 2020 को बिहार राज की कृसी कर्मन पुरस्कार परदान किया यह पुरस्कार दिया गया था किसको दिया गया था दोस्तो मक्का और गेहु के उत्पादन और उत्पादक्ता के लिए दिया गया था अगला प्रश्ण है दोस्तो बिहार में निम्लिखित में से किस अनाज का प्रत हेक्टेयर उत्पादन सबसे अधिक है तो दोस्तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मक्का का अगला प्रश्ण है दोस्तो बिहार में मचली उत्पादन करने वाले अगरडी जिले कौन से हैं? तो दोस्तो बिहार में मचली उत्पादन करने वाले अगरडी जिले मधुबनी और दर्भंगा हैं अगला प्रस देखेंगे प्रश्ण नमबर चौथा है दोस्तो उत्पादन छेतर की द्रिष्टी से बिहार में सीर से स्रेडी रैंकिंग की दाले कौन सी हैं तो दोस्तो इसका सयूत्तर हो जाएगा मूंग और मसूर है अगला प्रश्ण है बिहार में गन्ना उत्पादन में अगरड़ी जीला कौन सा है तो दोस्तो बिहार में गन्ना सबसे यदा कहा होता है परश्णी चमपारन में होता है अगला प्रश्ण दोस्तो किस खाद्यान उत्पादन के लिए बिहार को क्रिसी कर्मण पुरुसकार 2017 मिला है तो दोस्तो इसका सयूत्तर हो जाएगा गेहू अगला प्रश्ण दोस्तो भारत के राज्यों में से जूट उत्पादन के द्रिष्ट से बिहार का अस्थान कौन सा है तो दोस्तो जूट उत्पादन के द्रिष्ट से बिहार का दुती अस्थान है अगला प्रश्ण दोस्तो बिहार में क्रिसी भूम की जोतो का आवसतन आ दूसरे राज conditioned की तुल्णा में कितना है उच्छतम सेदुती है अगला प्रश्ण दोस्तो बिहार का सरवादिक जूट उतपाजन जिला कौंसा है तो दोस्तो बिहार में सरवाधिक जूर उत्पादन किसमे होता है दोस्तो पूर्णिया जिलिम होता है अगला प्रश्ट दोस्तो अगला प्रश्ट दोस्तो बिहार के छितरफल में कुल बोई गई भूमी का परसेंटेज कितना है दोस्तो 80% है ये इसका सही उत्तर हो जाएग और दच्छिर बिहार का मैदान जो है उसका छेतरफल है तेज दसमलो 71% है और छोटा नागपूर का पठार वो 26.14% है और छोटा नागपूर की पहाड़ियों का जो छेतरफल है दोस्तो वो 20.28% है अगला प्रश्च देखेंग दोस्तो प्रश्च नमबर यहां पे 12 है बिहार की कुल स्रम सकती में क्रिसी स्रमिकों का अनुपात कितना है तो दोस्तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 48 अनुपाते 18 अगला प्रश्च दोस्तो बिहार में लीची उत्पादन है भारत के उत्पादन का 84% प्रश्नम्म चौदर देखेंग दोस्तों प्रश्नम्म चौदर कहता है बिहार के कुल उपलब्ध भोमी का केतना परसेंट खेटी में काम आता है तो दोस्तों निमलिकीत में से कौन सा भारत का एक प्रमुक अगला प्रश्न है बिहार की सच से गहनता कितनी है तो दोस्तो बिहार की सच से गहनता 128 परसेंट है अगला प्रस देखेंगे दोस्तो प्रस नमर 17 है छोटा नागपूर पठार की मुख्य फसले कौन कौन सी है अगला प्रस देखेंगे दोस्तो बिहार में क्रिसी के अंतरगत छेतर है कितना है दोस्तो 85 लाग हेक्टेर है अगला प्रस देखेंगे बिहार में सरवादिक जूट उत्पादन करने वाला जिल्या कौन सा है तो दोस्तो बिहार में सबसे जादा जूट जो है वो पूर्णिया जिले में उत्पादन होता है अगला प्रशन दोस्तो चावल उत्पादन की दिश्ट से बिहार का देश में किस करम का अस्थान है तो दोस्तो चावल उत्पादन की दिश से भारत का बिहार का दोस्तो चौथा अस्थान है अगला प्रस देखें दोस्तो जव उत्पादन में बिहार का भारत में कौन सा अस्थान है तो दोस्तो जव उत्पादन में बिहार का तीसरा जो है अस्थान है अगला प्रश्ण है, बिहार में भूमी का उपजाव अंस कौन सा है दोस्तों? बिहार में भूमी का उपजाव अंस है उत्तरी बिहार अगला प्रश्ण है बिहार के किस जिले में अफिम की खेती होती है तो दोस्तो बिहार के मुंगेर जिले में अफिम की खेती होती है अगला प्रश्ण है दोस्तो बिहार के पुर्वी भाग में किसकी खेती सबसे अधिक होती है तो दोस्तो बिहार के पुर्वी भाग में किसक प्रसंक्रण के लिए जाना जाता है। पंजी गृत नहीं है। प्रभुत्य है तो दोस्तों इन चारों में से कोई उत्तर सही नहीं होगा तो उप्यूक्त में से कोई नहीं। अगला प्रस देखेंगे दोस्तों प्रश्ण नमर यहाप अगला है। निमलिखित में से कौन सा वन जीव अभ्यारम बिहार के मुंगेर जिले में इस्तित है। अगला प्रश्ण दोस्तों बिक्रम सिला डालफिन अभ्यारम बिहार के कि जिले में इस्तित है। अगला प्रश्ण दोस्तों बिहार में जंगल फैले हुए हैं 29,00,000,000 है टेयर के छेतर फल पर। अगला प्रश्ण है बिहार में छेतर के प्रतिसत के रूप में कुल 1 छेतर कितना है तो दोस्तो बिहार में छेतर के प्रतिसत के रूप में कुल 1 छेतर 19 परसेंट है अगला प्रश्ण दोस्तो बिहार का कौनसा सहर वन जीव सेंचुरी और राष्टी पार्क के लिए प्रसिद्ध है तो दोस्तो इसका स्यूत्तर हो जाएगा गया अगला प्रश्ण है निमलिकित में से कौनसा आस्थान बिहार में वन जीवन के लिए परसिद है तो दोस्तो बिहार में वन जीवन के लिए परसिद कौनसा है बोध गया अगला प्रश्ण देखेंगे बिहार के कुल भगवलिक छेतर का वन आच्छित परसेंटेज है कितना है दोस्तो लगभग 17% है अगला प्रशन है गौतम बुध अभ्यारम जो है किस जिले में इस्तित है गौतम बुध अभ्यारम गया जिले में इस्तित है अगला प्रशन है दोस्तो निम्न में से किस जिले में बिहार का एक मात्र राष्टी उद्यान इस्तित है तो दोस्तो इसका सयुत्तर हो जाएगा पश्यमी चंपारन में बिहार का एक मातर राष्टी उद्यान इस दित है अगला प्रशन देखिएंग दोस्तो प्रशनमर यहाँ पगला है बिहार का पहला रामसर अस्थल कौन सा है तो दोस्तो बिहार का पहला रामसर अस्थल कनवर जिल है अगला प्र दच्छिड बिहार के और द्योगी विकास का मुख्य कारण क्या है तो दोस्तो दच्छिड बिहार के और द्योगी विकास का मुख्य कारण है उप्यूक्त में से सभी तो पहला क्या है खनेज और कोईले का प्रयाद भंडार होना दूसरा है सडक और रेल का उत्तम जाल और त स्रम है अगला दोस्तो भारत में खनेज उत पादन में सम्रिध राज बहार है अगला प्रशन है तो दोस्तो इसमें से कोई अफसन सही अगला प्रस देख लिएते है अगला है दोस्तो भारत में निमलिखित के उत्पादर में बिहार अगरणी है तो दोस्त पाइराइट के उत्पादर में जो है अगरणी राज्य है अगला प्रशने दोस्तो बिहार किस वस्तु का दुनिया में सबसे बड़ा उत्पादक है अभरक का अभरक दोस्तो इसका सही उत्तर हो अगला प्रशन है अगला प्रशन है बिहार में मिलने वाले अच्छे किस्म के अभरक को रूभी माइका के नाम से जाना जाता है अगला प्रश्ण है दोस्तो बिहार में क्या नहीं पाय जाता है तो दोस्तो क्या नहीं पाय जाता है लोहा कोईला या सोना या मैगनीज इसमें से दोस्तो लोहा भी बिहार में पाय जाता है सोना भी पाय जाता है कोईला भी पाय जाता है और मैगनीज भी पाय जाता है तो द कोकिंग कोईले का अगला प्रशन है दोस्तो बिहार में खनेज उत्पादन के संदर्म में निमलिखित कथोनों पर विचार कीजिए तो दोस्तो इसमें कौन सा कथन जो है सही होगा उप्यूक्त में से एक से अधिक सही होगा रोहतास में पाईराइट का सरवादिक बंडार है दूसरा है चूना, पत्थर, कैमूर, भभुवा, मुंगेर, एम रोहतास जिलों पाजाता है तीसरा है जमोई जिले में सोने के बंडार पाए जाते हैं अगला प्रशन दोस्तो बिहार के किस जिले में अभरका भंडार है तो दोस्तो बिहार के गया जिले में जो है अभरका भंडार है अगला प्रशन दोस्तो वर्स 2019 में बिहार राज में बिजली छमता की उपलबता कितनी थी तो दोस्तो सही उत्तर हो जाएगा 4767 मेगडवार थी अगला प्रश्ण दोस्तो बिहार में बरोनी रिफायनी किसके सायोग से बनाय गया था तो दोस्तो बिहार में बरोनी रिफायनी जो है वो सोवियत रूप के सायोग से बनाय गया था अगला प्रश्ण है दोस्तो बिहार में किस प्रकार के उद्योगों की प्रत्यास्था एवं संभावनाय हैं तो दोस्तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्रिसी आधारित उद्योग अगला प्रश्ण है बाढ़ सूपर थर्मल पावर इस्टेशन किस राज में इस इत है तो दोस्तो बाढ़ सूपर थर्मल पावर इस्टेशन जो है वो बिहार राज में इस इत है अगला प्रश्ण देखेंगे बिहार में निमलिकित में से कौन सा रेसम सिल्क वस्तर उत्पा किसके लिए प्रसिद्ध है दोस्तों बिहार में डाल्मियन अगर सिमेंड के लिए प्रसिद्ध है अगला प्रस्ट है बिहार में उद्योगों का कमीशनर दफ्तर कहां इस सित है तो दोस्तों बिहार के उद्योगों का कमीशनर दफ्तर पटना में इस सित है अगला प्रस अगला है दोस्तों, बिहार की उस उज़ना का नाम बताईए जो निर्यातों, मुखी, इकायों की स्थापना के लिए अपेच्छित, उचस्तरी, आवस्तर राचनातमक, स्रुधाओं के निर्मार पर ध्यान देती है, तो दोस्तों इसका पहला उत्तर सही हो जाएगा, अगला प्रश्ण है दोस्तों, भारत का कौन सा राज्य, सरवाधिक अभ्रक उत्पादन करता है, तो दोस्तों, बिहार राज्य जो है, सरवाधिक अभ्रक उत्पादन करता है, अगला प्रश्ण है, निमलिखित में से किस वैसविक कंपनी को बिहार में लोको मोटिव का रख अगला प्रश्ण है अगला प्रश्ण है अगला प्रश्ण है निमलिखित उद्योगों में से किसे बोकारों में इस्थापित किया गया है अगला प्रश्ण है बिहार का एक इस्थाप कारखाना दोस्टो कहां पर है तो दोस्तो बिहार का एक इस्पात कारखाना जमसेदपूर में है अगला प्रशने दोस्तो बिहार में पहली चीनी मिल इस्थापित हुई थी तो दोस्तो बिहार में पहली चीनी मिल जो है कहां पी इस्थापित हुई थी मर होरा में इस्थापित किया गया था अगला प्रश्ण है दोस्तो बिहार में अध्योगिक वित्ती सहायता पदान करने है तू कौन प्रमुख वित्ती संस्ता है तो दोस्तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहार राज वित्ति निगम अगला प्रश्ण है प्रश्ण मेर अगला है दोस्तो बिहार में पटसन उद्द्यों की पट्टी इस्थित है बिहार में पटसन उद्द्यों की पट्टी इस्थित है कहां इस्थित है दोस्तो उत्तर पश्मी बिहार के मैदान में इस्थित है और उत्तर पूर्वी बिहार के मैЙदान में इस्थित है अगला प्रश्ण है कुले पर चलने वाले तीन थरमल पावर इस्टेशन जो बिहार में इस्थित है तो दोस्तो वो कौन सा उतर हो जाएगा बोकारो चंद्रापूर और संताल Willi है ये तीनों जो है दोस्तो कोईले से चलने वाले थर्मल पावर इस्टेशन है अगला प्रश्ण है बिहार में इसपात प्लांट का केंदर कहां पर है तो दोस्तो बिहार में इसपात प्लांट का केंदर जो है राची में है अगला प्रश्ण है बिहार में तेल सोधक कारखाना कहां इस्तित है बिहार में तेल सोधक कारखाना बरौनी में इस्तित है अगला प्रश्ण है दोस्तों इवन में से कौन सा उद्योग दच्छिर बिहार में इस्तित है तो दोस्तों दच्छिर बिहार में कौन सा उद्योग इस्तित है लोहा और अगला प्रश्ण है बिहार के कौन से दो अस्थान पेपदार्थ और प्लास्टिक उद्योग के लिए अलग-अलग से जाने जाते हैं तो दोस्तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गया एवं कटिहार अगला प्रश्ण है दोस्तो भागलपूर में कौन सा महत्पूर उद्योग इस्थापित है तो दोस्तो भागलपूर में रेसम उद्योग जो है ये महत्पूर इस्थापित है अगला प्रश्ण है बिहार में रेल कोच फैक्टरी का केंदर कहां इसी थै तो दोस्तो बिहार मे अगला प्रश्ण है निमलिखित में से कौन सा उध्योग दच्छिर बिहार में इस्थित है लोहा एवं इस्पात्थ जूट के उत्पादन में बिहार का कौन सा जिला अगली राज्य है तो दोस्टो कटिहार इसका सही उत्तर हो जाएगा अगला प्रश्ण है दोस्तो भारत का प्रथम उरोवरक सन्यंत्र इस्थापित किया गया था सिंदरी में अगला प्रश्ण है कौन सा उद्ध्योग बिहार में मौजूद नहीं है तो दोस्तो आपसंसीस का सही उत्तर हो जाएगा गहरे समुद्र के मत से उत्पाद जो है ये बिहार में मौजूद नहीं है अगला प्रश्ण है बिहार में रेलवे का पहिया बनाने का कारखाना पहाजित है तो दोस्तो बिहार में रेलवे का पहिया बनाने का कारखाना छापरा में इस्तित है